तो भारत के कॉरपोरेट जगत से एक ठीक ठाक खबर है। जो Apple जो इंक है, यानी कि जो iPhone बनाने वाली कंपनी है उसने हासिल किया है एक मील का पत्थर। और iPhone उत्पादन का जो फ्रेट ऑन बोर्ड मूल्य है वो 10 बिलियन डॉलर के पार जा चुका है। यानी कि Apple इंक ने एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है और इसमें यह है कि जो वित्तीय वर्ष 2024-25 है, उसके पिछले सात महीनों में जो है iPhone उत्पादन का जो फ्रेट ऑन बोर्ड है, यानी कि जो जहाज़ में चढ़ाया गया जो माल है, उसकी कीमत जो है वो 10 बिलियन डॉलर जो है उसके पार जा चुका है। और ये जो है पिछले यानी कि 2023-24 का जो वित्तीय वर्ष था, उसमें उसमें इसी अवधि में जो है सात दशमलव तीन था, यानी तीन बिलियन डॉलर से ज़्यादा का जो है यहाँ पर हमको फ़ायदा दिख रहा है, यानी सैंतीस प्रतिशत की वृद्धि दिखाता है। एफ ओ बी यानी कि फ्रेट ऑन बोर्ड मूल्य का मतलब ये है कि माने उत्पाद जो है, जो फैक्ट्री गेट से निकलता है, उस समय जो उसका उत्पाद रहता है, उस समय जो उसका उत्पाद मूल्य रहता है, उसको कहते हैं फ्रेट ऑन बोर्ड। अब 10 बिलियन डॉलर एफओबी उत्पादन का अनुमानित बाजार मूल्य जो है वो 15 बिलियन डॉलर है, यानी मार्केट में ये 5 बिलियन डॉलर जो है एक्स्ट्रा जो है आप जोड़ सकते हैं। और इसमें बिक्री, वितरण, मार्केटिंग और मार्जिन, लॉजिस्टिक्स लागत जो है वो शामिल है। तो कुल उत्पादन में से लगभग 70 प्रतिशत जो है, यानी कि सात बिलियन डॉलर जो है उसका निर्यात किया गया है, जबकि तीन बिलियन डॉलर का माल जो है वो घरेलू बाजार के लिए है। अक्टूबर का महीना Apple के लिए ऐतिहासिक रहा, जब पहली बार जो है एक ही महीने में iPhone का उत्पादन जो है वो दो बिलियन डॉलर के पार पहुँच गया। भारत में iPhone उत्पादन का जो सफ़र है उसमें ये कहा जाए कि Apple ने जो है 2021 में भारत में बड़े पैमाने पर iPhone उत्पादन शुरू किया था और ये जो है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव जो है भारत सरकार की स्कीम थी, उसके तहत भारत को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने का जो है अलग-अलग सेक्टर्स में जो है योजना थी, उसके तहत जो है यहाँ पर ये आया था। और इसके तहत जो है तीन जो ताइवान के जो वेंडर्स हैं, फॉक्सकॉन, पेगाट्रॉन और विस्ट्रॉन, ने इस प्रयास को समर्थन देने के लिए भारत में विशाल फैक्ट्रियाँ जो हैं वो स्थापित की। और फॉक्सकॉन की जो चेन्नई फैक्ट्री है वो 10 बिलियन डॉलर उत्पादन में छप्पन प्रतिशत का योगदान किया है, है ना। जो अभी 10 बिलियन डॉलर का जो उत्पादन हुआ है उस पर 56 परसेंट जो है वो फॉक्सकॉन का कंट्रीब्यूशन है, उसका योगदान है। और जो तकरीबन बयालीस हज़ार लोग काम करते हैं, सत्तर प्रतिशत महिलाएँ हैं इसमें। और जो है टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स जिसने 18 महीने पहले कर्नाटक स्थित विस्ट्रॉन प्लांट का अधिग्रहण कर लिया, उसने अप्रैल अक्टूबर अवधि में जो है 30 प्रतिशत उत्पादन किया है। टाटा के अधिग्रहण के बाद उत्पादन की रफ्तार तेज़ हो गई है और तमिलनाडु का जो, तमिलनाडु में जो पेगाट्रॉन का जो आ, आ, जो फैक्ट्री है उसने इस पूरे आ, जो है प्रोडक्शन में 14 परसेंट चौदह प्रतिशत का जो है योगदान दिया है। तो वर्तमान वृद्धि दर को देखते हुए जो है ये माना जा सकता है कि iPhone उत्पादन जो है वो 18 बिलियन डॉलर तक जो है जा सकता है और उसका अनुमानित बाजार मूल्य जो है वो 25 बिलियन डॉलर होगा, है ना। तो स्मार्टफोन योजना को 14 अलग अलग सेक्टर्स में सफल योजना माना गया है। India cellular and electronics association ने हाल में सरकार को बताया कि पीएलआई योजना के तहत अब तक अट्ठावन सौ करोड़ यानी छः हज़ार करोड़ से कुछ कम जो है आ, के इंसेंटिव वितरित किए गए हैं, जबकि उद्योग ने एक लाख करोड़ से ज़्यादा का योगदान टैक्स और जीएसटी के रूप में दिया है। तो 2020 में योजना की घोषणा के साथ मोबाइल फ़ोन पर जीएसटी को 12 प्रतिशत से बढ़ाकर 18 प्रतिशत कर दिया गया था और पिछले चार वर्षों में इस सेक्टर में वैल्यू एडिशन 12 प्रतिशत से बढ़कर 20 प्रतिशत हो गया है। तो Apple की उपलब्धि जो है भारत के जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है और स्मार्टफोन जो प्रोडक्शन है उसके लिए जो है एक बहुत एक सक्सेस के रूप में देखा जा रहा है।